हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel three little tutor में। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि बहुत जल्दी Kendriya Vidyalaya में Admission शुरू होने वाले हैं। ऐसे में बहुत सारे माता पिता जिनके बच्चे Kendriya Vidyalaya में नहीं पढ़ते हैं, उनको नहीं पता है कि यहाँ एडमिशन फ़ीस कितनी लगती है, क्योंकि प्राइवेट स्कूलों में एडमिशन फ़ीस बहुत ज़्यादा लगती है। और क्या एडमिशन फ़ीस लगती भी है कि नहीं लगती, फॉर्म जब भरे जाएंगे तब फीस कितनी लगेगी, फॉर्म भरने की फ़ीस कितनी है, क्या कोई टेस्ट होता है क्या, फिर Tution fees कितनी होती है, कंप्यूटर फीस कितनी होती है, Vidyalaya vikas nidhi kya hai, ये सारी जानकारी मैं इस वीडियो में लेकर आया हूं और आपको बताऊंगा कि Kendriya Vidyalaya में आपके बच्चे को क्या क्या फीस देनी पड़ सकती है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं Kendriya Vidyalaya fee Structure और category wise fee for K V student, type of fees charge by K V. तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि Kendriya Vidyalaya किस किस टाइप का फीस चार्ज करता है। सबसे पहला है Vidyalaya vikas nidhi V V N, जो पाँच सौ रुपये है और इसे प्रति मंथ Kendriya Vidyalaya चार्ज करता है। फिर है कंप्यूटर फीस। कंप्यूटर फीस सौ रुपये है और यह क्लास थ्री से शुरू होता है, यानी क्लास थ्री में जब आपका बच्चा जाएगा तब से लगना शुरू होगा, उसके पहले ये फीस नहीं लगती है। Admission fees, admission fees पच्चीस रुपये है और यह एडमिशन फीस आपको अगर आपके बच्चे का एडमिशन होता है तभी देना है, पहले नहीं देना है, फॉर्म भरते वक्त नहीं देना है। ये केवल अगर आपके बच्चे का एडमिशन कंफर्म हो जाता है तो वहाँ एक फॉर्म देंगे, उस फॉर्म के साथ आपको पच्चीस रुपये देना पड़ेगा और वो पच्चीस रुपये एडमिशन फीस है। री एडमिशन फीस सौ रुपये, अगर बच्चे का री एडमिशन होता है तो उसके लिए सौ रुपये लगता है। अब री एडमिशन कैसे होता है, बच्चा लॉन्ग टाइम एब्सेंट होता है उसके वजह से उसका नाम कट जाता है, या आप टाइम से फीस नहीं दे पाए हैं तो उसके वजह से नाम कट जाता है। तो इस कंडीशन में आपको री एडमिशन कराना पड़ता है और री एडमिशन फीस सौ रुपये है। Tution fees, और एक होता है Tution fees. Tution fees सभी बच्चों का अलग अलग होता है, तो Tution fees बच्चों को कितना देना पड़ेगा वो मैं बता देता हूँ। Boys class nine and tenth, अगर लड़का है और क्लास नौ और दस में है तो उसको दो सौ रुपये प्रति मंथ देना होगा। Boys class eleven and twelve science, अगर लड़का है और ग्यारह या बारह में है, साइंस से पढ़ रहा है तो उसको चार सौ रुपये प्रति मंथ देना होगा। Boys class eleven and twelve commerce, अगर लड़का है और वह ग्यारह और बारह में कॉमर्स से पढ़ाई कर रहा है तो उसको तीन सौ रुपये फीस देना होगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि Tution fees केवल लड़कों के लिए लागू होता है, लड़कियों के लिए लागू नहीं होता है। और इसमें भी बहुत सारे लड़कों को भी छूट रहता है, वो छूट वाला भी जानकारी आपको दूंगा। लेकिन इतने टाइप का फीस लगता है। एक है Vidyalaya vikas nidhi जो लगभग सभी बच्चों को देना होता है, फिर है कंप्यूटर फीस जो क्लास थ्री से देना होता है, फिर है एडमिशन फीस जो एक टाइम केवल देना रहता है जब बच्चे का एडमिशन होता है, फिर होता है री एडमिशन फीस जो सौ रुपये है और ये तब देना होता है जब आपके बच्चे का नाम कट जाएगा और उसको फिर से आपको लिखवाना होगा, यानी री एडमिशन कराना होगा। उसके बाद Tution fees केवल बालकों को देना होता है और वह क्लास नाइन टेन में दो सौ रुपये है, क्लास इलेवन ट्वेल्व साइंस में चार सौ रुपया है और क्लास इलेवन ट्वेल्व कॉमर्स में तीन सौ रुपया है।
अब हम देखेंगे kv fee Structure. ये kv fee Structure हम देखेंगे कि अगर लड़का है तो कितना लगेगा, लड़की है तो कितना लगेगा, और क्लास वाइज देखेंगे कि कितना लगेगा और उसको क्या क्या फीस चार्ज होगी, यानी ट्यूशन फी चार्ज होगी कि नहीं, कंप्यूटर फी चार्ज होगा कि नहीं, विद्यालय विकास निधि चार्ज होगा कि नहीं होगा, और अगर होगा तो कितना होगा। तो सबसे पहले हम देखेंगे Balvatika एक से कक्षा दो तक। तो Balvatika एक से कक्षा दो तक के लिए अगर लड़का हो या लड़की हो ट्यूशन फीस नहीं लगता है, कंप्यूटर फीस नहीं लगता है, केवल विद्यालय विकास निधि लगता है पाँच सौ रुपये प्रति मंथ। तो अगर आपका बच्चा Balvatika से कक्षा दो तक पढ़ता है तो उसे पाँच सौ रुपया विद्यालय विकास निधि का देना होगा और कोई फीस नहीं देनी होगी। इसमें भी बहुत सारे लोगों को छूट रहती है, वो छूट भी मैं आगे बताऊंगा। नेक्स्ट है कक्षा थ्री से एट तक। इसमें भी लड़का हो या लड़की ट्यूशन फीस नहीं लगता है, कंप्यूटर फीस सौ रुपये लगता है और विद्यालय विकास निधि पाँच सौ रुपये लगता है। यानी चाहे लड़का हो चाहे लड़की, क्लास एट तक छः सौ रुपये प्रति मंथ देना होगा। जिनकी छूट नहीं है, जिनको छूट है उनको इसमें भी छूट मिलेगा। फिर क्लास नौ से दस, लड़का होगा तो दो सौ रुपये ट्यूशन फीस लगेगा, कंप्यूटर फीस सौ रुपये लगेगा और विद्यालय विकास निधि का पाँच सौ रुपये लगेगा, यानी टोटल आठ सौ रुपये लड़के को देना पड़ेगा। वहीं अगर लड़की है तो उसको tuition fees zero, computer fees सौ रुपये और विद्यालय विकास निधि यानी वी वी एन पाँच सौ रुपये, यानी छः सौ रुपये प्रति मंथ देना होगा। फिर क्लास इलेवन एंड ट्वेल्व, लड़का कॉमर्स का है तो ट्यूशन फीस तीन सौ रुपये, कंप्यूटर फीस सौ रुपये और वी वी एन पाँच सौ रुपये, यानी टोटल नौ सौ रुपये। वहीं लड़का अगर साइंस का है तो ट्यूशन फीस चार सौ रुपये, कंप्यूटर फीस सौ रुपये और वी वी एन पाँच सौ रुपये, यानी टोटल एक हज़ार रुपये। वहीं अगर लड़की है तो चाहे वो साइंस की हो या कॉमर्स की हो, उसका ट्यूशन फीस जीरो रहेगा, कंप्यूटर फीस सौ रुपये, वी वी एन पाँच सौ रुपये, यानी टोटल छः सौ रुपये। तो इस तरह आप समझ सकते हैं कि अगर लड़की है तो क्लास ट्वेल्व तक छः सौ रुपये ही लग रहा है, कहीं उसका इजाफा नहीं हो रहा है। शुरू में क्लास टू तक पाँच सौ रुपये, उसके बाद क्लास ट्वेल्व तक छः सौ रुपये। कैटेगरी वाइज fee Structure, अब हम देख लेते हैं कि कैटेगरी वाइज fee Structure कैसे है, क्योंकि जो फी अभी अब मैंने बताया उसमें क्या है कि कुछ लोगों को छूट है, तो बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि मैं इस कैटेगरी से हूँ, मैं आर टी से हूँ, मैं एस सी एस टी से हूँ, मैं दिव्यांग हूँ, तो मुझे कितना फीस देना होगा। तो उसे हम इस स्लाइड में समझेंगे। सबसे पहला है R T, children of arm force who killed or disabled single girl child from class six onwards. अगर आप इनमें से किसी में आते हैं तो आपको किसी भी टाइप की फीस पे नहीं करनी है, चाहे आप लड़के हों या लड़की हों, आपको कोई फीस नहीं देनी है। यानी आपकी tuition fees, computer fees, V V N और टोटल फीस जीरो ही रहेगी। अगर आप बी पी एल या पी डब्ल्यू डी स्टूडेंट हैं तो आपकी ट्यूशन फीस जीरो रहेगी, कंप्यूटर फीस सौ रुपये रहेगी, वी वी एन भी जीरो रहेगी, यानी आपको सौ रुपये प्रति मंथ देना होगा।
All girls and S C S T student and children of K V S employee, सभी लड़कियां एस सी एस टी के स्टूडेंट चाहे वो लड़की हों या लड़के, और children of K V S employee, K V S employee के बच्चे चाहे लड़के हों चाहे लड़की, उनका Tution fees माफ़ रहता है। कंप्यूटर फीस सौ रुपये रहता है, वी वी एन पाँच सौ रुपये रहता है, यानी उन्हें छः सौ रुपये प्रति मंथ देना होगा। ये सभी क्लास के लिए है और ये छूट वाला है। अब फाइनली हम देखेंगे कि प्रति मंथ किसको कितना फीस देना होगा। तो क्लास वाइज fee Structure हम देख लेते हैं। जैसे Balvatika वन से कक्षा दो तक लड़का हो या लड़की, उसे पाँच सौ रुपये प्रति मंथ वी वी एन फीस देना होगा। कक्षा तीन से कक्षा आठ तक लड़का हो या लड़की, उसे कंप्यूटर का सौ रुपये और वी वी एन का पाँच सौ रुपये, यानी टोटल छः सौ रुपये प्रति मंथ देना होगा। फिर नौ से दस में लड़का होगा तो उसको दो सौ रुपये ट्यूशन, कंप्यूटर का सौ और पाँच सौ वी वी एन यानी आठ सौ रुपये, और लड़की होगी तो कंप्यूटर का सौ और वी वी एन का पाँच सौ यानी छः सौ रुपये प्रति मंथ देना होगा। कक्षा ग्यारह से बारह में लड़का अगर साइंस का है तो चार सौ Tution fees, सौ रुपये कंप्यूटर फीस, पाँच सौ वी वी एन फीस यानी एक हज़ार रुपये। कॉमर्स का है तो तीन सौ Tution fees, सौ रुपये कंप्यूटर, पाँच सौ वी वी एन यानी नौ सौ रुपये। और अगर लड़की है, चाहे वो साइंस की है या कॉमर्स की है, तो उसका Tution fees माफ़ रहता है, कंप्यूटर फीस सौ रुपये, वी वी एन पाँच सौ रुपये, टोटल छः सौ रुपये प्रति मंथ देना होगा। ये जनरल की बात है, जिनको फीस देना है उनके लिए है, जिनकी फीस माफ़ है यानी जो इस कैटेगरी में आते हैं R T, children of arm force, who killed or disable, single girl child, B P L, P W D, all girls, S C S T, उनको छूट का लाभ मिलेगा और इस चार्ट के अनुसार फीस चार्ज होगा। तो उम्मीद करता हूं Kendriya Vidyalaya का fee Structure आपको समझ में आ गया होगा। एक एक पॉइंट इसमें डिस्कस किया हूं, इसलिए वीडियो थोड़ा बड़ा हो गया। हो सकता है कि इसमें आप लोग को थोड़ा सा कंफ्यूजन भी हुआ होगा। अगर कोई कंफ्यूजन हुआ है तो आप हमें कमेंट करिए, हम उस कमेंट का जवाब देंगे और आपका कंफ्यूजन दूर करेंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thank you, thank you for watching.